बिग बॉस ओटी टू लाइफ फीट के दोरान सुबा सुबा एलविश यादो के चेस में पेन होता हुआ दिखता है जहां एलविश यादो को जादा ही पेन होता रहता है जब मौर्निंग होती है तो अपने चेस पे हाथ रखके बैटरी के लिए जब बोला जाता है तो इसलिए हो रहा होगा क्योंकि वो रात में काफी देर तक बैठे थे सबके साथ खाते हुए अंडा ब्रेड़ी सब खा रहे थे जिसके वीज़े से उनको गैस हो गया होगा तो आपके खैल इसके बारे में कमेंट में जरूर बताना